जैसे कि मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पे यहाँ पर व्हाट्सएप एप्लीकेशन देखने को मिल रहा है तो इसी तरह से कैसे आप भी आपके लैपटॉप या कंप्यूटर के स्क्रीन में व्हाट्सएप एप्लीकेशन को लेके आओगे, जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना। मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से दो तरीका बताऊंगा। आपको जो वाला प्रोसेस, जो वाला तरीका अच्छा लगता है उस प्रोसेस को अप्लाई करके व्हाट्सएप एप्लीकेशन को आप आपके लैपटॉप या कंप्यूटर के स्क्रीन में ला सकते हो। तो सबसे पहले मैं इस व्हाट्सएप एप्लीकेशन को डिलीट कर देता हूँ। तो सिंपल इसके ऊपर मैं राइट बटन पर क्लिक कर रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पर मैं डिलीट बटन पर क्लिक करके डिलीट कर रहा हूँ। देखो यहाँ से अभी डिलीट हो चुका है। अभी मैं आप लोगों को एक एक करके दोनों तरीका बताता हूँ। तो सबसे पहला तरीका क्या है, आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर पे जाना है। तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउजर पे क्लिक कर रहा हूँ। क्रोम ब्राउजर पे आ जाने के बाद आपको सर्च बार में सर्च करना होगा व्हाट्सएप वेब। देखो मैं यहाँ पर लिख के सर्च कर रहा हूँ। यहाँ पर व्हाट्सएप वेब लिख के जैसे ही सर्च किया तो इस टाइप का मेरे सामने कुछ वेबसाइट देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर देखो ऊपर में ये वाला वेबसाइट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखने को मिल रहा है H T T P S double dot double slash web dot WhatsApp dot com, ठीक है। तो आपको ये वाला वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर एक बार क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो जैसे ही मैंने क्लिक कर दिया तो ये वाला वेबसाइट मेरे सामने शो कर रहा है और यहाँ पर ये वाला क्यूआर कोड देखने को मिल रहा है। अगर आपके सामने भी इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल रहा है तो उसके बाद आपको करना क्या है, आपको इस साइड में आपको ये वाला थ्री डॉट वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर ये वाला थ्री डॉट वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप थ्री डॉट वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर देखो बहुत सारे ऑप्शन शो कर रहा है। तो आपको यहाँ से मोर टूल्स वाला सेक्शन पे क्लिक करना होगा। देखो यहाँ पर मोर टूल्स वाला सेक्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही आ गया तो यहाँ पर और भी बहुत सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पर ये वाला क्रिएट शॉर्टकट वाला सेक्शन पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर क्रिएट शॉर्टकट वाला सेक्शन पे एक बार क्लिक कर रहा हूँ। देखो यहाँ पर जैसे ही क्लिक कर दिया उसके बाद मैं इस पेज को थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। देखो यहाँ पर मेरे सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। यहाँ पर क्रिएट वाला सेक्शन देखने को मिल रहा है। लेकिन देखो अभी मेरे यहाँ पर कोई भी व्हाट्सएप एप्लीकेशन देखने को नहीं मिल रहा है स्क्रीन पे। लेकिन मैं जैसे ही यहाँ पर क्रिएट वाला सेक्शन पे क्लिक करूंगा तो मेरी स्क्रीन पे व्हाट्सएप आ जाएगा। आप देखते रहना। देखो मैं यहाँ पर क्रिएट वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। देखो क्रिएट वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक कर दिया तो मेरे यहाँ पर व्हाट्सएप आ चुका है। अभी मैं इस पेज को क्रॉस कर देता हूँ। देखो यहाँ पर क्लिक करके कट कर दिया। आप देखो मैं इस एप्लीकेशन के ऊपर जैसे ही क्लिक करूंगा, देखो मैं यहाँ पर डबल क्लिक कर रहा हूँ। तो क्लिक कर लेने के बाद मेरे सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ एंड देखो यहाँ पर क्यूआर कोड शो कर रहा है, ठीक है ना। तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप आपके व्हाट्सएप को लॉगिन कर सकते हो। अभी आइए मैं आप लोगों को दूसरा प्रोसेस बताता हूँ। तो हर एक कंप्यूटर या लैपटॉप में एक माइक्रोसॉफ्ट ऐप स्टोर रहेगा। जैसे कि यहाँ पर मेरे स्क्रीन पे आपको माइक्रोसॉफ्ट ऐप स्टोर देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप विंडो वाला सेक्शन पे क्लिक करके भी जा सकते हो। नॉर्मल देखो विंडो वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऐप स्टोर वाला सेक्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर वाला सेक्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका पेजेस लोडिंग लेगा एंड थोड़ी देर बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ऐप्स वाला सेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। ऐप्स वाला सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको सर्च बार में जाना होगा एंड आपको यहाँ पर व्हाट्सएप लिख के सर्च करना होगा। तो मैं लिख रहा हूँ।
आप व्हाट्सएप लिख के जैसे ही सर्च करोगे तो इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पर देखो मेरे सामने ये वाला व्हाट्सएप एप्लीकेशन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना होगा। तो मैं नॉर्मली यहाँ पर इंस्टॉल वाले सेक्शन पे क्लिक करके इंस्टॉलिंग कर रहा हूँ। तो देखो मेरा इंस्टॉलिंग हो रहा है। तो जितना देर तक इंस्टॉलिंग हो रहा है तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, जैसे कि मेरे यहाँ पर स्क्रीन पे व्हाट्सएप ऐप की इंस्टॉलिंग हो चुका है, अभी मुझे ओपन करने के लिए बोल रहे हैं। मैं नॉर्मली यहाँ पर ओपन बटन पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरे व्हाट्सएप ओपन हो रहा है। यहाँ पर गेट स्टार्ट वाला सेक्शन देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पर गेट स्टार्टेड वाला सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पर क्यूआर कोड शो करेगा उसी तरह से। और जैसे ही मैं इस क्यूआर कोड को मेरे मोबाइल फोन के माध्यम से स्कैनिंग कर लूंगा तो मेरा व्हाट्सएप अकाउंट यहाँ पर भी शो करेगा। तो मैं अभी यहाँ पर क्रॉस बटन पे क्लिक कर रहा हूँ एंड यहाँ पर भी क्रॉस बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। लेकिन देखो यहाँ पर व्हाट्सएप की फाइल अभी तक आया नहीं। तो यहाँ पर लाने के लिए आपको दूसरा प्रोसेस क्या करना होगा, देखो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पर मेरा व्हाट्सएप तो इंस्टॉलिंग हो चुका है। देखो यहाँ पर इंस्टॉलिंग दिखाई दे रहा है वाला व्हाट्सएप, लेकिन यहाँ पर नहीं शो कर रहा है। तो अभी इसके लिए आपको यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना होगा रन लिख के, ठीक है। तो मैं रन लिख के सर्च कर रहा हूँ। आप रन लिख के जैसे ही सर्च करोगे उसके बाद देखो यहाँ पर आपको लिखना होगा S H E double L double dot apps folder, ठीक है। तो आपको लिखना होगा। लिखने के बाद आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करना होगा। आप ओके बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में जितने सारे एप्लीकेशन डाउनलोड किया हुआ है सारे एप्लीकेशन यहाँ पर शो करेगा। तो आपको यहाँ से स्क्रॉल करके आपको ढूंढ लेना होगा। जैसे कि व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप लास्ट में होगा, तो मैं देख रहा हूँ। देखो यहाँ पर ये वाला व्हाट्सएप का एपीके फाइल दिखाई दे रहा है। तो आपको यहाँ से खींच के आपको यहाँ पर लेके आ जाना है इस तरह से, जैसे कि मैंने लेके आया, ठीक है। तो यही था प्रोसेस दोस्तों व्हाट्सएप एपीके फाइल को लैपटॉप या कंप्यूटर के स्क्रीन में लाने का। जैसे कि मेरे यहाँ पर स्क्रीन पे आपको दोनों व्हाट्सएप देखने को मिल रहे हैं। तो मैंने आपको दोनों प्रोसेस बता चुका हूँ। आपको जो वाला प्रोसेस अच्छा लगता है आप सिंपली उस प्रोसेस को अप्लाई करके व्हाट्सएप एपीके फाइल को आपके लैपटॉप या कंप्यूटर के स्क्रीन में ला सकते हो। आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ जानकारी मिला है, कुछ मदद मिला है। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक करना। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को दबा देना ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपके सामने सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं इसी तरह के हेल्पफुल एंड नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।